स्टार्टअप के लिए प्रेरित करने की दिशा में उत्तराखंड तेजी से आगे बढ़ता चला जा रहा है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय की ओर से जारी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्टार्टअप रैंकिंग दो हज़ार उन्नीस इसकी तस्दीक की है। इसकी इंस्पायरिंग लीडर श्रेणी में उत्तराखंड को स्थान मिल गया है। पिछली बार इमर्जिंग राज्यों की श्रेणी में था। देश के अन्य राज्यों की भांति उत्तराखंड भी स्टार्टअप की पहली युवाओं ने भी इसमें रुचि दिखाई है। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने जारी की स्टार्टअप रैंकिंग। स्टार्टअप रैंकिंग में उत्तराखंड ने मारी बाजी। एस्पायरिंग लीडर श्रेणी में उत्तराखंड का स्थान। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने भी उत्तराखंड की तारीफ की। स्टार्टअप के लिए किए जा रहे प्रयासों को भी सराहा। राज्यों के भीतर विकास का माहौल बना। उभरती श्रेणी से आकांक्षी श्रेणी में उत्तराखंड। युवाओं को स्टार्टअप के लिए प्रेरित करने की दिशा में उत्तराखंड तेजी से आगे बढ़ रहा है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय की ओर से जारी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की स्टार्टअप रैंकिंग दो हज़ार उन्नीस इसकी तस्दीक करती है। इसकी एस्पायरिंग लीडर श्रेणी में उत्तराखंड को स्थान मिला है। पिछली बार वह इमर्जिंग राज्यों की श्रेणी में था। देश के अन्य राज्यों की भांति उत्तराखंड में भी स्टार्टअप की पहल हुई और युवाओं ने भी इसमें रुचि दिखाई। हालांकि शुरुआती दौर में कुछ दिक्कतें रहीं, लेकिन वर्ष दो हज़ार अठारह में स्टार्टअप नीति लागू होने के बाद उद्योग निदेशालय में बाकायदे स्टार्टअप प्रकोष्ठ बनाया गया। इसके लिए नोडल अधिकारी भी नामित किए गए। साथ ही विभिन्न विश्वविद्यालयों के अलावा आई I T Roorkee और आई I am Kashipur में भी हाथ मिलाया गया। रैंकिंग का ऐलान रेल और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल, नागर विमानन मंत्री हरदीप सिंह पुरी, वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश की उपस्थिति में की गई। यह रैंकिंग नए उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए स्टार्टअप इकोसिस्टम का विकास करने के मामले में कदम उठाने के आधार पर आधारित है। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने अपने ट्वीट में कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भारतीय स्टार्टअप इकोसिस्टम तेजी से विकसित हो रहा है। उन्होंने कहा कि भारत को स्टार्टअप हब बनाने के लिए केंद्र और राज्य हमारे उभरते उद्यमों का समर्थन करने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। उत्तराखंड ने इस बार स्टार्टअप रैंकिंग में सुधार किया है। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस की स्टार्टअप रैंकिंग जारी की, जिसमें उत्तराखंड इमर्जिंग श्रेणी से एस्पायरिंग श्रेणी में आ गया है। रैंकिंग में उत्तराखंड का नवां स्थान है, जबकि पड़ोसी राज्य Uttar Pradesh और हिमाचल इससे पीछे हैं।
मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रेरणा से उत्तराखंड ने स्टार्टअप के क्षेत्र में काफी मेहनत की है और इसके पीछे अच्छे नतीजे सामने आ रहे हैं। राज्य का एक्सपायरिंग लीडर्स श्रेणी में स्थान हासिल करना इसका उदाहरण है। स्टार्टअप के लिए अब और तेजी से कदम बढ़ाए जाएंगे। अपर मुख्य सचिव उद्योग मनीषा पवार के अनुसार इस पहल के बेहतर परिणाम सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि उद्योग एवं वाणिज्य मंत्रालय ने भी स्टार्टअप के लिए उत्तराखंड में किए जा रहे प्रयासों को सराहा है। परिणाम स्वरूप राज्य को स्टार्टअप रैंकिंग दो हज़ार उन्नीस की एक्सपायरिंग लीडर श्रेणी में जगह मिल पाई है। उन्होंने कहा कि राज्य जल्द ही स्टार्टअप के क्षेत्र में नई ऊंचाइयां छुएगा। उन्होंने ये भी बताया कि सूबे में टाई ग्लोबल का चैप्टर खोलने की योजना है। निदेशक उद्योग एस सी नौटियाल ने बताया कि प्रदेश में वर्तमान में कृषि, मेडिकल डिवाइस, पर्यटन, पर्यावरण और इको टूरिज्म समेत अन्य क्षेत्रों में सत्तर स्टार्टअप हैं। काफी संख्या में युवा स्टार्टअप की तैयारियों में जुटे हुए हैं। सरकार और उद्योग विभाग की ओर से उन्हें प्रोत्साहित करने के साथ ही उनकी कठिनाइयों का भी त्वरित गति से निदान किया जा रहा है। Desk report, K news India.
मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने घंटियाल पौड़ी गढ़वाल में टी एन वी सी ग्रुप द्वारा उत्पादित पहाड़ी उत्पादों के प्लांटेशन एवं पायलट प्रोजेक्ट का निरीक्षण किया। इस अवसर पर उन्होंने किनावा की बुआई एवं स्वावलंबन स्वयं सहायता के उत्पादों का भी निरीक्षण किया और क्या कुछ कहा आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखा देते हैं।
मंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने किया प्रोजेक्ट का निरीक्षण। पहाड़ी उत्पादों के प्लांटेशन एवं पायलट प्रोजेक्ट का निरीक्षण। स्वावलंबन स्वयं सहायता के उत्पादों का भी किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने अपने संबोधन में कहा, कोविड उन्नीस से बचाव के लिए गाइडलाइन का करे पालन। कोविड उन्नीस से बचाव के लिए सतर्कता बरतने की जरूरत। फिजिकल डिस्टेंस एवं मास्क का प्रयोग बहुत जरूरी। युवाओं को स्वरोजगार के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। योजना में लगभग सभी प्रकार के कार्य शामिल। पौड़ी में युवाओं द्वारा सामूहिक प्रयास एक सराहनीय कार्य। स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए सरकार निरंतर प्रयासरत। देवभूमि उत्तराखंड में स्वरोजगार की अपार संभावनाएं। उत्तराखंड विभिन्न प्रकार की जैव विविधता वाला राज्य। हिमालय की जड़ी बूटियों के उत्पादों से मार्केटिंग कर सकते हैं। राज्य सरकार ने राज्य में ग्रोथ सेंटर की शुरुआत की। प्रदेश में सौ से अधिक ग्रोथ सेंटर प्रारंभ। न्याय पंचायतों में एक एक ग्रोथ सेंटर बनाए जा रहे।
प्रदेश के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का पौड़ी दौरा रहा। इस दौरान उन्होंने अपने गृह जनपद के कज्जेखाल ब्लॉक के गंडियाल गांव पहुंचकर यहां पर लंबे समय से कृषि कर रहे युवाओं से मुलाकात करी, उनके कार्यों की सराहना करी। आपको बता दें, युवा रोजगार और नौकरी के चलते पथी पहाड़ों को छोड़कर शहरों की तरफ भाग रहे थे। वहीं कुछ युवा ऐसे भी हैं जो अपने गांव में रहकर कृषि और बागवानी की मदद से अच्छी आमदनी भी कमा रहे हैं, जिसको देखकर सी एम खुद उनके गांव पहुंचे। प्रदेश के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि यहां के युवाओं ने आपदा को अवसर के रूप में बदल कर दिखाया है।
कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। यूनान आज भी है, मिस्र आज भी है, तो मिटा क्या?
जहां लोग आपदा के इस दौर में अपनी नौकरी खोकर घर बैठे हैं, वहीं दूसरी तरफ यहाँ के युवा करीब पच्चीस हेक्टेयर भूमि पर कृषि का कार्य कर रहे हैं। युवाओं की तरफ से यहाँ पर मिश्रित खेती की जा रही है, जिसमें कि हल्दी, अदरक, मक्का, फलदार वृक्ष, श्रेष्ठ आदि का उत्पादन किया जा रहा है।
कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं। बच्चे हैं वो कर रहे हैं उस काम को, और वहाँ पर वो स्वरूप दिखाई देता है जिसकी माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आपदा को अवसर में बदलना जा सकता है। वो चीज़ वहाँ पर देखने को मिली। वो वहाँ पर मिश्रित खेती कर रहे हैं, मिश्रित खेती कर रहे हैं, एक जो कि बहुत अच्छा मॉड्यूल है। और आजकल उनकी कुछ स्विंग भी वो कुछ उन्होंने हल्का फुल्का कुछ उन्होंने आज किया है।
प्रदेश में कोरोना अपना विकराल रूप दिखा रहा है। शनिवार को राज्य में कोरोना के रिकॉर्ड एक हज़ार एक सौ पंद्रह नए मामले सामने आ गए। इसके बाद मरीजों का कुल आंकड़ा तीस हजार के पार चला गया। प्रदेश में अब तक तीस हजार तीन सौ छत्तीस मरीजों में संक्रमण की पुष्टि हो चुकी है। चिंता की बात यह है कि सक्रिय केस अब तक दस हजार के करीब पहुंच चुके हैं। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
कोरोना दिखा रहा अपना विकराल रूप। उत्तराखंड में कोरोना विस्फोट, चौबीस घंटे में रिकॉर्ड एक हजार एक सौ पंद्रह नए केस दर्ज, चौदह मरीजों की भी कोरोना से मौत। कुल कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा तीस हजार तीन सौ छत्तीस। एक और जहां देश में हर दिन कोरोना के रिकॉर्ड मामले आ रहे हैं, वहीं उत्तराखंड में भी कोरोना ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। देवभूमि में रिकॉर्ड तोड़ते हुए कोरोना वायरस ने एक हजार एक सौ पंद्रह नए लोगों को अपने चपेट में ले लिया है। इसके बाद से राज्य में कुल कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा तीस हजार तीन सौ छत्तीस पहुंच गया है। वहीं पिछले चौबीस घंटे में इस महामारी से चौदह लोगों की मौत के बाद हड़कंप मच गया है। प्रदेश में कोरोना से अभी तक चार सौ दो लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं शनिवार को छह सौ तीन लोगों ने कोरोना को मात भी दी है। कोरोना के मरीजों को ठीक होने की दर में कमी। राज्य में कोरोना के कुल मरीजों की संख्या तीस हजार तीन सौ छत्तीस।
बीस हजार इकतीस मरीज अब तक हो चुके हैं रिकवर। राज्य में कोरोना के कुल एक्टिव केस नौ हजार सात सौ इक्यासी। नैनीताल जिला मुख्यालय में चौवन बंदी कोरोना पॉजिटिव। बी जे पी विधायक उमेश शर्मा काऊ भी कोरोना से संक्रमित। अभिनेत्री हिमानी शिवपुरी और संगीता डोंडियाल भी संक्रमित। नैनीताल जिला मुख्यालय में एक मुश्त चौवन बंदी कोरोना पॉजिटिव पाए गए। पॉजिटिव पाए गए लोगों ने अठारह से तिहत्तर वर्ष की उम्र तक के बंदी भी शामिल हैं। बता दें कि नैनीताल जिला कारागार को नैनीताल एवं उधम सिंह नगर जिलों के नए विचाराधीन बंदियों को चौदह दिन रखने के लिए क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है। इस अवधि में बंदियों की कोरोना की जांच कराई जाती है। नौ सितंबर को यहां तिहत्तर बंदियों की कोरोना जांच कराई जाएगी। इनमें से तिरपन बंदी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं।
आज करीब हमारे यहाँ छियासठ, छियासठ मामले करीब आए हैं। उसमें से मैक्सिमम जो है वो जेल प्रशासन से हैं, बासठ जेल के हैं और प्लस एक वहीं का कोई कर्मचारी है, बाकी दो तीन केसेस बाहर के हैं।
सबसे अधिक केस देहरादून से सामने आ रहे हैं। देहरादून में दो सौ नब्बे कोरोना संक्रमित मिले। हरिद्वार में दो सौ उनहत्तर लोग संक्रमित मिले। उधम सिंह नगर में एक सौ अस्सी नए कोरोना केस। नैनीताल में एक सौ दस की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव। पिथौरागढ़ में भी अड़सठ, उत्तरकाशी में इक्यावन, टिहरी में छियालीस, पौड़ी में इकतीस, रुद्रप्रयाग में पच्चीस, चमोली में चौदह, बागेश्वर में तेरह, चंपावत में दस, अल्मोड़ा में आठ लोग कोरोना संक्रमित मिले। बता दें कि प्रदेश सरकार का कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए सैंपलिंग बढ़ने का विशेष जोर है, जिससे प्रदेश में कोविड जांच बढ़ी है। इससे कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है। सरकार की ओर से कोविड जांच का दायरा भी बढ़ता जा रहा है। Desk report, K news.
Doiwala के लच्छीवाला वन रेंज में अंतर्गत वन विभाग की भूमि पर बसे तमाम गांव के लोगों को उम्मीद जागी है कि उनका घर और मकान भी राजस्व ग्राम के एरिया में आ जाएगा। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
डोईवाला के टोंगिया वन ग्राम क्षेत्र के लोग आजादी से पहले सन उन्नीस सौ इकतीस से इस लड़ाई को लड़ते आ रहे हैं। अब जाकर राज्य सरकार के दिशा निर्देश पर वन क्षेत्र में बसे उन मजदूर और किसानों का हक हकूक मिलने जा रहा है, जो लंबे समय से इस इंतजार में थे कि उन्हें भी अपना घर, मकान और मालिकाना हक मिलेगा।
लक्षीवाला वन रेंज के अंतर्गत टोंगिया गांव में आने वाला सत्तीवाला के वन क्षेत्र में बसे लोग और उनके परिवारों का सर्वे वन विभाग के अधिकारियों के साथ तहसील के कर्मचारियों ने शुरू कर दिया है। सी एम त्रिवेंद्र रावत ने तमाम गांव को जो वन क्षेत्र में है उन्हें राजस्व ग्राम घोषित करने की घोषणा की थी, जो अब मूर्त रूप लेती दिख रही है। सत्तीवाला के प्रेम सिंह ने बताया कि
भारत सरकार का जो है कानून दो हज़ार छह में बना, फिर उसमें अमेंडमेंट हुआ दो हज़ार आठ में, फिर एक अमेंडमेंट जो है दो हज़ार बारह में हुआ। ये सारी प्रक्रिया उस कानून वन अधिकार कानून के अंतर्गत अब शुरू हुई है, जिससे ये राजस्व ग्राम घोषित होंगे। ये ज़मीन राजस्व में जाएगी और सबको अब मतलब अपना हक हकूक मिलेगा। जो काश्तकार के परिवार के सदस्य हैं ये ज़मीन उनके नाम पर जाएगी। मैं इस इस कार्रवाई से संतुष्ट हूँ।
उधर सत्तीवाला वन क्षेत्र में रह रहे लोगों की जानकारी जुटाने पहुंचे क्षेत्र के वन अधिकारी नरेंद्र नेगी ने बताया।
टोंगे ग्राम में है, इनकी जनसंख्या यहाँ पे कितनी है ना, राजस्व ग्राम के लिए आगे की प्रक्रिया है, तो उसमें यहाँ पे जितनी भी जनसंख्या है टोंगे ग्राम में रह रहे हैं लोगों की, उनकी काउंटिंग है, उनकी लिस्ट बनती है।
क्या होगा ये, किस लिए है कार्रवाई?
ये समय समय पे होता रहता है। हमारे तो विभाग से ऊपर से आदेश होते हैं कि टोंगे ग्राम में कितने लोग रह रहे हैं, उनकी जनसंख्या कितनी है, वो अपनी रिपोर्ट भेजते रहते हैं। फिर वो रिपोर्ट आगे वो किसी भी काम आ सकती है, शासन में जाए या राजस्व के लिए जाए, या जो प्रक्रिया होती है उसके लिए है।
मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत डोईवाला के विधायक भी हैं, इसलिए डोईवाला के विकास को जहां गति देकर इसे आदर्श विधानसभा बनाने में त्रिवेंद्र जुटे हुए हैं, तो वहीं डोईवाला विधानसभा में वन क्षेत्र में लंबे समय से निवास कर रहे मजदूर और किसानों को वन क्षेत्र से हटाकर राजस्व ग्राम में लाने की कवायद में भी शासन प्रशासन जुट गया है।
देखिए, वन क्षेत्र में रहने वाले लोगों की ये बहुत लंबे समय से मांग चली आ रही थी और ये समय समय पर ये मामला उठाया जाता रहा और जब माननीय मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के संज्ञान में ये आया तो उन्होंने इस पर वर्क करना शुरू किया और उसको देखते हुए मैं समझता हूँ कि अभी उन्होंने प्रथम चरण में सात गांवों को राजस्व ग्राम घोषित करने और उनको उनके मूल अधिकार देने की जो बात कही है उस पर जल्दी ही उसको मूर्त रूप दिया जा रहा है।
सी एम के इस कदम से वन क्षेत्र में रह रहे लोगों को अब आशा की किरण भी नजर आने लगी है और उम्मीद जता रहे हैं कि अगर सब कुछ सही हुआ तो बहुत जल्द ही वन क्षेत्र में रह रहे लोगों को भी हक हकूक मिलेगा और तमाम समस्याओं का भी अंत हो जाएगा। इसलिए अब देखने वाली बात होगी कि सी एम वन क्षेत्र के गांव को कब तक राजस्व ग्राम घोषित कर लोगों के नब्बे साल से चली आ रही समस्या का अंत कर राहत देंगे। डोईवाला से KNEWS के लिए राजकुमार अग्रवाल की रिपोर्ट।
नैनीताल के कुछ युवाओं ने नगर के पर्यटक स्थलों के जंगलों को स्वच्छ व सुंदर बनाने का बीड़ा उठा लिया है। इसी के तहत कुछ छात्र छात्राओं द्वारा बड़े स्तर पर सफाई अभियान चलाया जा रहा है। स्वच्छता अभियान के तहत आज सामाजिक दूरी का पालन करते हुए पर्यटक स्थल हिमालय दर्शन के पास से पचास किलो कूड़ा निकाला गया, जिसमें ज्यादातर शराब की बोतलें और प्लास्टिक के रैपर्स निकले हैं।
देखते हैं। संजय आओ नीचे को आओ यार,
उन्होंने कहा कि जंगलों में प्लास्टिक और कांच की बोतलें फेंकने से पर्यावरण को नुकसान होने के साथ ही फूटी कांच की बोतलों जानवरों को घायल कर देती है और उनको बीमार भी कर देती है। जंगल सफाई अभियान के सदस्यों ने बताया कि पिछले कई साल से पर्यावरण के स्वच्छता कार्यक्रम चला रहे हैं और कूड़े में सबसे ज्यादा मात्रा में प्लास्टिक कचरा, thermocol plate, plastic glass, plastic बोतलें व अन्य विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक वेस्ट जैसे प्राकृतिक तौर पर कंपोस्ट करना कठिन हो जाता है। इनको इकट्ठा करके नगर में बने कचरे के डिब्बों में डाला जाता है। पर्यावरण के प्रति इनका लगाव देखकर हमें आसपास की जगह को साफ सुथरा रखने के साथ ही सफाई के प्रति जागरूक होना आवश्यक है।
देखते हैं। संजय आओ नीचे।
देखिए, यहाँ पर हम आज सत्यनारायण मंदिर के पास यहाँ पर आए हुए हैं, जिस जिसके आसपास हमें बहुत सारा कूड़ा देखने को मिला है। कूड़े में हमें विभिन्न प्रकार की बोतलें, शराब की बोतलें, प्लास्टिक्स वगैरह मिला है। तो आपसे ये निवेदन है कि आप कूड़ा ना फैलाएं। देखिए, ग्रीन आर्मी अपना और हिमदारी अपना सहयोग पूरा कर रहा है।
है हिमालय दर्शन के पास जो है एक स्पॉट पे क्लीन अप करने आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, नैनीताल एक टूरिस्ट शहर है और इस बीच कोरोना के कारण टूरिस्ट आए नहीं, बट आप जैसा देख सकते हैं हमारे पीछे जो है क्लीन अप हमारी चली, उसमें काफ़ी सारा कूड़ा निकला है, करीब साठ पचास किलो तो निकला ही होगा।
आज हम यहाँ पे पंगोट रोड में सत्यनारायण मंदिर के पास आए हैं। यहाँ ग्रीन आर्मी का हमारा दोबारा से आज यहाँ पे कार्यक्रम था। यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हैं किस तरीके से हम सात आठ कट्टे यहाँ पे निकाल चुके हैं कूड़ा, जिसमें कि शराब की बोतलें अत्यधिक मात्रा में निकली। यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं, यहाँ पे एंजॉय करते हैं और यहाँ पे अपना कूड़ा इसी तरीके से फेंक जाते हैं। यहाँ पे अभी कुछ लोग पार्टी कर भी रहे थे हमारे आने से पहले, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पे यही सब दोबारा से हो रहा है। तो आप लोगों से अनुरोध है कि कृपया अपना कूड़ा अपने साथ ले जाइए, नैनीताल को स्वच्छ रखिए। धन्यवाद।
यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं।
आप देख रहे हैं KNEWS, खबरों का सारथी।
खुद ही को आजमाया है तो ये अंदाज आया है, खुद ही को आजमाया है तो ये अंदाज आया है।
तुम में भी मैं हूं। शुद्ध प्लस पान मसाला।
हुकुमदेव नारायण यादव जी हैं। हुकुमदेव जी, क्या आप मानते हैं कि वो यादवी महाभारत शुरू हो गई है?
होगा, समय आने पर होगा,
नहीं, अभी शुरू नहीं हुई है। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में क्या शुरू नहीं हो गई है?
वो प्रक्रिया शुरू हो रही है।
उसको जरूरत है, उसको सरकारी सुविधाएं नहीं मिल रही हैं, उसके आगे लिख दिया जा रहा है कि बीस एकड़ का मालिक है, तो भी पूरे Bihar का तो भी भगवान ही मालिक है।
हुकुमदेव नारायण यादव जिस गांव में जन्म लिया, स्वतंत्रता सेनानियों का गांव, मैंने मैंने लिखा Bihar सरकार को भी कि आप मेरे गांव में चल करके देखिए कि मेरे गांव में साठ प्रतिशत से अधिक परिवार है जिनके घर में शौचालय नहीं है। क्यों?
आप देख रहे हैं के knews, खबरों का सारथी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। नगर पालिका अध्यक्ष अनुपमा रावत ने सी ओ बड़कोट को पत्र लिखकर कहा कि नगर क्षेत्र में पुलिस द्वारा दोपहिया वाहनों वाले लोगों को बार बार परेशान किया जा रहा है, जो कि इस कोरोना काल में उचित नहीं है। पालिका अध्यक्ष का कहना है कि एक तरफ टैक्सी वाहन चालकों ने किराया दोगुना कर रखा है, जो देने की स्थिति में नहीं है। हमारे अधिकांश लोग खेती से जुड़े हुए हैं, जिन्हें बार बार अपनी खेती को देकर भाग करने के लिए वहां पर जाना पड़ता है। पुलिस के इस रवैये से लोग नाखुश दिखाई दे रहे हैं। खबर बाजपुर से, जहां पर एक तरफ लगातार बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए विधानसभा सत्र को वर्चुअल चलाने पर सरकार विचार कर रही है, तो वहीं उत्तराखंड सरकार के कैबिनेट मंत्री अरविंद पांडे ने कहा कि विधायक और कैबिनेट मंत्री कोरोना वायरस को फैलाने का जरिया ना बन जाएं, इसके लिए वर्चुअल सत्र चलाना सरकार का सही निर्णय है। वहीं दूसरी तरफ जब उनसे सरकार द्वारा चलाए जाने वाले वर्चुअल सत्र में ना भाग लेने की बात पर उन्होंने कहा कि वह इस पक्ष पर टिप्पणी नहीं करना चाहते।
एक वो एडमिशन का ना वो चिट्ठी लिखा था मैंने, तो अभी तो मैं ये आई I T में बोलना, अमित को बोल देना अमित जी।
वैश्विक महामारी कोरोना के चलते कुमाऊं मंडल विकास निगम के द्वारा संचालित किए जाने वाले खनन, पर्यटक आवास गृह, पेट्रोल पंप, रोपवे संचालन से होने वाली आय ठप होने से अब तक पैंतीस से चालीस करोड़ रुपए के राजस्व का घाटा उठाना पड़ा। कुमाऊं मंडल के महाप्रबंधक अशोक जोशी ने बताया कि कोविड उन्नीस के चलते कुमाऊं भर के पर्यटक आवास गृह, रोपवे, खनन सहित कैलाश मानसरोवर यात्रा बंद हो गई है और पर्यटक आवास गृहों में बुकिंग कैंसिल होने से दस से बारह करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। कोविड काल में निगम के खर्चे चलाने में मुश्किलें आ रही हैं। आय के एकमात्र साधन गैस एजेंसी से ही मंडल में कार्यरत कर्मचारियों को वेतन भुगतान किया जा रहा है।
देखिए, अगर टोटल में बात की जाए तो कुमाऊं मंडल विकास निगम पर्यटन के साथ साथ अन्य कई सेक्टर में काम करता है। खनन में हम काम करते हैं, पर्यटन में काम करते हैं, निर्माण में काम करते हैं, गैस एजेंसी में काम करते हैं। तो वर्तमान में केवल और केवल गैस से हमें इनकम आय प्राप्त हो रही है और उसी से निगम के खर्चे बमुश्किल चल रहे हैं। मैं करीब हमारी दस बारह करोड़ रुपया तो हमें जो हमारे टूरिस्ट थे जिनने बुकिंग की थी उनकी उनकी बुकिंग कैंसिल हुई कोरोना की वजह से, तो वो वापस करना पड़ा।
बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए KNEWS India. नमस्कार।
आप देख रहे हैं KNEWS, खबरों का सारथी।
हुकुमदेव नारायण यादव जी हैं। हुकुमदेव जी, क्या आप मानते हैं कि वो यादवी महाभारत शुरू हो गई है?
होगा, समय आने पर होगा।
नहीं, अभी शुरू नहीं हुई है।